हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सबका GKToday के प्लेटफॉर्म पे। मेरा नाम आरजू कक्कड़ है और इस सेशन में हम various pipelines जो news में रही हैं साल भर में उनको कवर करेंगे। तो शुरू करने से पहले बता देती हूँ कि जो करंट ओरिएंटेड pipelines जो news में रही बेसिकली Current Affairs में, उनको देखने से पहले, उनको पढ़ने से पहले ये पता होना चाहिए कि इस कैटेगरी से क्वेश्चंस कैसे पूछे जाते हैं, पहले एग्जाम्स में कैसे आते हैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस। तो हमेशा जब भी हम कैटेगरी वाइज कोई भी ऐसी वीडियो लेते हैं तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन ज़रूर देखते हैं। तो पहला एक क्वेश्चन आपको दिख रहा होगा जो कि एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है। शुरू करते हैं फिर सेशन को, और मैं पहला क्वेश्चन आपके लिए पढ़ती हूँ। Tapi is a natural gas pipeline from Turkmenistan to India, it passes through. तो 2017 में ये क्वेश्चन पूछा गया था SSC, CAPF, ASI, Delhi police SI online exam के अंदर, और चार ऑप्शंस उन्होंने रख दिए थे। बस तो फिर क्या है, कहानी यही है कि कहाँ से पास करती है ये, it passes through both Afghanistan and Pakistan. ये इसका सही आंसर था। क्वेश्चन ये मतलब जो आपको अब समझना है, बात समझने वाली समझो, समझने वाली बात ये है कि जब भी आप pipelines पढ़ रहे हो तो वो पाइपलाइन कहाँ से पास करती है वो देखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ऐसा क्वेश्चन पूछा जा सकता है और मैं इस गैस पाइपलाइन के बारे में इन डिटेल आपसे इसी सेशन में कवर करूंगी क्योंकि अभी करंट में भी थी, news में रही है। ठीक है जी, तो समझ आ गया। एक तरीका क्या है कि बस वो पाइपलाइन कहाँ से पास करती है ये पूछा जा सकता है, तो मैप देखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। सिंपल सी बात, सीधी सी बात ये है। अगला क्वेश्चन है SSC CHSL के अंदर ये क्वेश्चन पूछा गया था, link four pipeline canal of Soni Yojana, that is Saurashtra Narmada Avtaran irrigation Yojana, it was launched in, तो कौन सी स्टेट में लॉन्च हुआ 2017 में, in September 2017 this pipeline was launched in in where, Gujarat. तो ऑप्शन थ्री इस क्वेश्चन का सही आंसर है। मतलब सिंपल सी बात है, लोकेशन बेस्ड क्वेश्चन जो है वो पूछे जाते हैं। ठीक है, चलते हैं अब हमारे करंट ओरिएंटेड क्वेश्चंस के ऊपर, जो कि जो pipelines news में रही हैं साल भर में, उनको देख लेते हैं। पहला क्वेश्चन आप देख रहे हो nord stream वन पाइपलाइन, ये पाइपलाइन का नाम है। ठीक है, ये पाइपलाइन कनेक्ट करती है रशिया को कौन सी यूरोपियन कंट्री के साथ, वो आपसे पूछा गया है। Nord Stream one pipeline connects Russia to which European country, the name of the country is Germany. Option B इस क्वेश्चन का सही आंसर है। तो ये रशिया को कनेक्ट करती है जर्मनी से थ्रू बाल्टिक सी। अब बात ये सारी जो मैं हवा में हवा में मतलब जो बता रही हूँ ऐसे ही इन जनरल, लेकिन वो तब तक नहीं पूरी होगी जब तक आप मैप नहीं देखोगे कि ये कहने का मतलब है। ये सब हवा की बातें ही लगती हैं जब तक समझ नहीं आएगा, जब तक मैप नहीं देखोगे। तो ये मैप पे हम चलते हैं, ये है हमारा रशिया। तो ये रशिया है, पहले क्या था, यहाँ से ऊपर ये देख रहे हो nord stream वन है, तो ये एक पाइपलाइन बिछाई गई थी बाल्टिक सी से आती हुई और जर्मनी को ये गैस प्रोवाइड करती थी पाइपलाइन। फिर उसके बाद कैपेसिटी डबल करी और फिर ये nord stream 2 अभी आई, ठीक है। तो nord stream 2 लगाई कि चलो ठीक है, रशिया को एक और उसी के पैरेलल में एक पाइपलाइन जो है वो लगा दी nord stream 2। लेकिन प्रॉब्लम कहाँ आ जाती है, प्रॉब्लम कहाँ है सारी? देखो ये जो पाइपलाइन है nord stream 1 पाइपलाइन, ये 1224 किलोमीटर लंबी पाइपलाइन है जो ट्रांसपोर्ट करती है 55 billion cubic metre of gas every year, ठीक है। 2011 से ये ऑपरेशनलाइज्ड है ये पाइपलाइन। जो मोस्ट ऑफ द गैस जो आप जर्मनी को ट्रांसफर कर रहे हो एंड, uh, रशिया से आप बोल सकते हो ज़्यादा जो है उनका, uh, ये गैस आती है और बेसिकली ये जो यूरोपियन कंट्री है ये डिपेंडेंट भी है रशिया पे, फॉर, फॉर दी गैस। और अब वो क्या है, वो अपने सोर्सेज जो हैं उनको डाइवर्सिफाई करना चाहती है। russia-ukraine war हुआ है, सबको पता है कि कंडीशंस बिल्कुल ऑपोजिट हो गई, तो अब कंडीशंस कुछ और हैं ऑब्वियसली। अब क्या चाहते हैं, अब वो यही चाहते हैं, और हुआ भी अभी nord stream 2 pipeline news में भी थी क्योंकि यहाँ से बहुत मीथेन गैस लीक हुआ, ठीक है। और साथ ही साथ एक और बात भी है कि जो सप्लाई थी वो भी कम कर दी, तो basically it was running at just now 20% of its capacity, capacity reduce कर दी जुलाई 2020 के अंदर, सिर्फ 20% भेजने लगे, ठीक है। 40% जो है of the Europe's pipeline gas वो रशिया से आती है, ठीक है, लेकिन वो अब सिर्फ 9% पे रह गई है। तो 40% of the Europe's pipeline gas came from Russia war से पहले, the number now just stands at 9%। तो इसीलिए अब, अब, अब आप अभी आंसर आगे देखोगे क्वेश्चंस, मैं इसीलिए पहले आपको एक वो होता है डिस्क्लेमर देना, वो दे रही हूँ कि, अ, बात जो करंट सिनेरियो है वो ये चल रहा है कि यूरोप, यूरोपियन कंट्रीज रशिया पे डिपेंडेंट है गैस के लिए और pipelines भी हैं, लेकिन अब जो है russia-ukraine war के बाद से चीज़ें बहुत उलट हो गई, कैपेसिटी जो आ रही थी वो भी कम हो गई, सिर्फ 20% तक रह गई। और अब यूरोप और जो यूरोपियन यूनियन और जो कंट्रीज हैं वो अपने ऑप्शंस को कैसे डाइवर्सिफाई करें और अब वो कैसे दूसरे ऑप्शंस को देख रहे हैं, इसी के चलते अब और pipelines जो news में आएँगी वो अब आपके लिए समझनी आसान हो जाएँगी, ठीक है। तो ये था सारा का सारा किस्सा। अब चलते हैं आपके अगले क्वेश्चन के ऊपर। अगला क्वेश्चन देखो क्या है। अगला क्वेश्चन है, power of Siberia 2 gas pipeline is a Russian Chinese natural gas pipeline that passes through. So बताइए, it passes through, it passes through Mongolia. तो ऑप्शन, अ, ए जो है वो इस क्वेश्चन का सही आंसर है, ठीक है। तो इसके बारे में जान लेते हैं। ये देखो, power of Siberia 2 gas pipeline जो है, आपसे ऐसे भी पूछा जा सकता है ये पाइपलाइन कौन से दो देशों के बीच में है, रशिया और चाइना के बीच में ये पाइपलाइन है, ठीक है। तो ये जो कंस्ट्रक्शन प्रोसेस है, मैं पावर ऑफ साइबेरिया 2 की बात कर रही हूँ, 1 की बात नहीं कर रही, 1 भी बताऊँगी अभी, मैप में ही दिखाऊँगी। तो जो जो कंस्ट्रक्शन प्रोसेस है इसका, ये 2600 किलोमीटर की लॉन्ग पाइपलाइन है that will start in 2024, अभी आने वाले टाइम में, and it will be operationalised by the end of this decade 2030। Total capacity कितनी है? 50 बिलियन क्यूबिक मीटर्स। ये पाइपलाइन रशिया चाइना को कनेक्ट करती है, बेसिकली वो प्रपोज पाइपलाइन है, मंगोलिया से गुजरेगी। तो China is the world's largest importer of natural gas इस टाइम पे। Presently half of the natural gas in China are imported mostly from Australia and US. तो अभी जो चाइना जो कहाँ कहाँ से गैस लेता है, ऑस्ट्रेलिया से, यूएस से, तो अभी रशिया के साथ ये डील्स हैं, ठीक है। ये देखो मैप में देखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, वही मैं बोल रही थी आपको। ये देखो, ये आप देख रहे हो, ये रशिया हो गया, ये है चाइना। तो पहले है पावर ऑफ साइबेरिया 1, ये गैस पाइपलाइन ऑलरेडी है, ठीक है। तो ये, अ, मान लो जो, जो रीजन्स हैं नेचुरल गैस के, तो यहाँ से ये आती है ये, और ये ऐसे आप समझ सकते हो थोड़ा सा, ये चाइना में ऐसे एंटर करती है। लेकिन अभी जो पावर ऑफ साइबेरिया 2 की बात हो रही है प्रपोज प्लान की, वो ये है, ये मंगोलिया से गुजरते हुए और ये फिर चाइना में एंटर कर जाएगी, ठीक है। बात आ गई समझ में, इसकी बात हो रही है। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन के ऊपर। Dabhol Bangalore pipeline connects which two Indian states? 30 seconds हैं, सोच लो, सोच लिया? Maharashtra and Karnataka, option C इस क्वेश्चन का सही आंसर है। तो ये जो पाइपलाइन है natural gas pipeline, Dabhol Bangalore, uh, natural gas pipeline जो बिछी हुई है, ये, uh, कर्नाटका से बैंगलोर, uh, कनेक्टेड है और ये दो हज़ार ती-, थ-, ट्वेंटी थर्टीन में it was commission during the inaugural ceremony of 8th Asia gas partnership summit, ठीक है। ये लो, अगला क्वेश्चन आपके सामने है इंडिया बांग्लादेश फ्रेंडशिप पाइपलाइन के ऊपर। बताइए ये पाइपलाइन जो है it will export high speed diesel from which refinery? सोच लिया? रिफाइनरी का नाम है Numaligarh refinery limited. So India Bangladesh friendship pipeline will export high speed diesel from this refinery. इसके बारे में थोड़ा सा बात करते हैं। ये जो प्रोजेक्ट है इंडिया बांग्लादेश का फ्रेंडशिप पाइपलाइन प्रोजेक्ट, इसका एम है टू कनेक्ट वेस्ट बंगाल में सिलीगुड़ी और बांग्लादेश के अंदर, अ, परबतीपुर इन बांग्लादेश दिनाजपुर डिस्ट्रिक्ट, ठीक है। तो ये दो जगहें हैं that will be connected. इस टोटल प्रोजेक्ट का आउटले है 346 करोड़ का, ठीक है। कैपेसिटी ऑफ दिस, Under construction one एक सौ तीस किलोमीटर लंबी पाइपलाइन जो है, इसकी कैपेसिटी कितनी होगी? One million metric per year, ठीक है। तो ये इसकी कैपेसिटी होगी। इसका जो फॉर्मल इनॉग्रेशन है वो 2020 में हुआ। ये प्रोजेक्ट जैसे कि मैंने आपको बता दिया, it will be implemented by Numaligarh Refinery Limited of India और मेघना पेट्रोलियम लिमिटेड ऑफ बांग्लादेश। समझ आ गया थोड़ा सा इस पाइपलाइन के बारे में, वेस्ट बंगाल में को कहाँ से और बांग्लादेश में कहाँ से कनेक्ट करेगी, कितनी कैपेसिटी है, कब इसका इनॉग्रेशन हुआ और कितनी लंबी है ये पाइपलाइन। बात ये आती है कि इससे होगा क्या, इसका सिग्निफिकेंस क्या है। पहले तो ये समझो कि इस पाइपलाइन से क्या होगा। देखो इनिशियली क्या है, initially Bangladesh would buy some 2.5 lakh tons of diesel इस पाइपलाइन से, बाद में उसको इंक्रीज करके 4 टू 5 लाख टन्स भी कर दिया जाएगा जैसे एक बार काम शुरू हो जाता है तो, ठीक है। इस कॉन्ट्रैक्ट के अंदर बांग्लादेश इंपोर्ट करेगा diesel for 15 years from the day when the supply commence. एक बार ये कंप्लीट होता है तो it will obviously एक स्टेबल सप्लाई हो जाएगी ऑफ the diesel. जो बांग्लादेश की जो कुछ डिस्ट्रिक्ट्स हैं, 16 नॉर्दर्न डिस्ट्रिक्ट्स हैं under the Rangpur and Rajshahi in Bangladesh, तो वहाँ पर ऑब्वियसली एक स्टेबल सप्लाई डीजल जो आप दो, दोगे तो एक सप्लाई जो है वो भी स्टेबल हो जाएगी और वो जल्दी भी हो जाएगी, ठीक है। पहले बहुत टाइम लगता था वैगन्स और ट्रॉलर्स के थ्रू जाने से, तो जो इम्पोर्टेड डीजल है जो आप सप्लाई करते थे इन रीजन्स को, उसकी कॉस्ट भी जो है वो बहुत ज़्यादा होती थी, लेकिन अब डिलीवरी भी फास्ट हो जाएगी और मिनिमम कॉस्ट पे भी होगी। तो ये कुछ फ़ायदे भी हैं, ठीक है जी। आ रही है ना समझ में बात? कहीं सब ऊपर से जा रहा हूँ, ऊपर से जाना नहीं चाहिए यार, मैं बहुत अच्छे से समझा रही हूँ, मुझे लगता है आपको आ रहा है समझ में। चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं। Trans Adriatic pipeline passes through which European countries? ये एक पाइपलाइन है, अभी मैं आपको बता रही थी ना कि अब यूरोप को क्या करना है, देखना है, दूसरे ऑप्शंस भी करने हैं, आप सिर्फ रशिया पे डिपेंडेंट नहीं रह सकते, ये एक ऑल्टरनेट ऑप्शन है, इसकी मैं बात कर रही थी, ठीक है। बताइए अब इस क्वेश्चन का सही आंसर है, ये जो एड्रियाटिक पाइपलाइन है वो पास करती है थ्रू ग्रीस, अल्बानिया और इटली। कैसे? पहले मैप में दिखा देती हूँ, मैप में दिखाओ, पहले एक बता देती हूँ थोड़ा सा ताकि आप मैप में अच्छे से समझ पाओ। अभी बताया था मैंने आपको कि यूरोप जो है रशिया पे बहुत ज़्यादा डिपेंडेंट हो गया, ईयू कंट्रीज जो है, यूरोपियन कंट्रीज, लेकिन चीज़ें जो है उल्टी हो गई रशिया यूक्रेन के वॉर से, तो अब आपको आप ऐसे डिपेंडेंट भी नहीं रह सकते एक कंट्री के ऊपर, और एक ऐसी कंट्री जहाँ बहुत ठंड पड़ती है, फ्रीज हो जाते हैं विंटर्स में, गैस की भी बहुत रिक्वायरमेंट है, एनर्जी चाहिए ही है, ठीक है। तो यहाँ पर ये ट्रांस एड्रियाटिक पाइपलाइन जो है ये एक ऑल्टरनेट लगा सकते हो, ये एक, एक, एक नेटवर्क है, मतलब एक पूरा कॉरिडोर है, उसमें से एक ये पाइपलाइन है, ये कनेक्ट करती है कैस्पियन सी को यूरोप से, ठीक है, तो ग्रीस, अल्बेनिया, इटली से जाती हुई ये पाइपलाइन है। और ये पाइपलाइन मैं जो बता रही थी ना, एक प्रोजेक्ट है सदर्न गैस कॉरिडोर, मैं इसके बारे में बात करूँगी। ये जो कॉरिडोर है, ये pipeline T A P trans Adriatic pipeline इस कॉरिडोर का पार्ट है, जो कि नेचुरल गैस को क्या करता है, ट्रांसपोर्ट करता है टू यूरोप। कहाँ से? शाह डेनिज़ सेकेंड फील्ड, कहाँ पर? अजरबैजान में। तो इसके बारे में थोड़ा सा आप जान लो। यूरोपियन कमीशन ने रिसेंटली डील भी करी with the Azerbaijan to double the import of oils by 2027 from this pipeline. ये जो नया एग्रीमेंट है इसका एम क्या है? To achieve at least 20 billion cubic metres per annum in 15 years, obviously ताकि आप अपने एनर्जी रिसोर्सेज को डाइवर्सिफाई करें और रशियन ऑयल पे आपकी डिपेंडेंस जो है वो कम हो। ये देखो, ये है अजरबैजान, तो यहाँ से जो उनकी, अ, गैस फील्ड है वहाँ से ये पाइपलाइन बिछी हुई है और ये पाइपलाइन, अ, जो है, अ, ये सदर्न कॉरिडोर प्रोजेक्ट है, इसमें तीन नेटवर्क्स हैं, ठीक है। तो ये पूरा ऐसे गुजरती हुई ग्रीस, अल्बेनिया, इटली पहुँचती है ऐसे करके। तो ये पाइपलाइन है। मैप, मैप जिस दिन देख लिया ना उस दिन चीज़ें आसान हो जाती है, उसी टाइम चीज़ें आसान हो जाती है। अगला क्वेश्चन है कि प्रधानमंत्री ऊर्जा गंगा प्रोजेक्ट का पर्पस क्या है? What is the purpose of Pradhan Mantri Urja Ganga project? क्या है purpose? Distribute piped cooking gas to Indian states, ये पर्पस है। तो ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का सही आंसर है, जिसमें प्रोजेक्ट का पर्पस है कि, अ, जो छोटा नागपुर प्लेटू के पास जो रीजन्स हैं, जैसे थोड़ा, अ, झारखंड, छत्तीसगढ़, उ-, उड़ीसा, वेस्ट बंगाल, यूपी, बिहार, तो वहाँ पर आप क्या कर रहे हो, पाइप्ड कुकिंग गैस जो है वो हाउस होल्ड तक पहुंचाना चाहते हो। It is also known as Jagdishpur Haldia Bokaro Dhamra natural gas pipeline project. इसका, इस पाइपलाइन का प्रपोज लेंथ जो है वो है 2540 किलोमीटर। गवर्नमेंट का प्लान है टू क्रिएट 25 इंडस्ट्रियल क्लस्टर्स इन सभी स्टेट्स के अंदर, ताकि इकोनॉमिक ग्रोथ बूस्ट हो, ताकि आप इस फ्यूल का इफेक्टिव यूटिलाइजेशन जो है वो कर पाएँ, ठीक है। It also aims to increase the adoption of CNG powered vehicles in these states. तो ये है पूरा का पूरा, अ, ऑब्जेक्टिव इसका। ये मैं बात कर रही थी अभी, आपने देखा सदर्न गैस कॉरिडोर, अब तो बहुत ईजी हो गया आपके लिए, मतलब अब आप मुझे बता सकते हो और बताना चाहिए अगर अच्छे से सुन रहे हो तो। The southern gas corridor connects Europe to Red Sea, Mediterranean Sea, Baltic Sea, Caspian Sea. ये नहीं बताया ना तो ऐसा लगेगा सुन नहीं रहे हो अच्छे से। कैस्पियन सी, ऑप्शन डी बिल्कुल सही सोच रहे हो अगर ये जिन्हों जिन्होंने सोचा है। कैस्पियन सी ही इसका आंसर है। अभी मैंने बताया था ना कैस्पियन सी अजरबैजान के बारे में हमने बात करी थी, यहाँ से ये पाइपलाइन, ये जो पूरा कॉरिडोर है ये कनेक्ट करते हुए जाता है और ये प्रो-, प्रोवाइड करता है गैस टू दी European countries. ठीक है, तो ये it is a network of gas pipelines. मैंने जैसे बताया कि एक नेटवर्क नहीं है, इट इज अ नेटवर्क। जैसे कि एक ट्रांस एड्रियाटिक पाइपलाइन हो गया, एक ट्रांस एंटोलियन पाइपलाइन हो गया, T A N A P, S S S C P, तो ये सारे नेटवर्क इस कॉरिडोर का पार्ट हैं। ठीक है, तो यूरोप से कैस्पियन सी तक ये कनेक्ट करते हैं और ऑल्टरनेटिव है to the Russian gas pipeline. Main source of gas from this pipeline will be from, वो मैंने आपको बता दिया, Shah Deniz gas field in Azerbaijan side of Caspian Sea, यहाँ पे। ठीक है, एम क्या है? एम है to deliver 60 to 120 billion cubic metres of gas from Caspian Sea and Central Asia directly कहाँ पर? यूरोप में। ठीक है जी, अगला क्वेश्चन है कीस्टोन एक्सेल पाइपलाइन प्रोजेक्ट के ऊपर which was terminated in 2021 sought to transport, बताओ, sought to transport diesel, tar sands oil, CNG, LNG. Answer क्या है? टार सैंड ऑयल्स। तो ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का सही आंसर है। ठीक है, तो इसके बारे में अगर मैं आपको बताऊं तो तार सैंड जो है वो बना basically actually they are a composition of sand, clay, water और बिटुमिन। तो इस सैंड के अंदर बिटुमिन भी है जो कि एक तरीके का पेट्रोलियम है that can be converted into fuel. लेकिन जब आप उसको फ्यूल के अंदर कन्वर्ट करते हो तो बहुत सी नुकसान होता है, एनवायरमेंट कंसर्न्स, इकोनॉमिक कंसर्न्स बहुत हैं, पोल्यूशन, टॉक्सिक वेट बहुत ज़्यादा होता है, जिसकी वजह से बहुत प्रोटेस्ट भी हुए और इसको फिर स्टॉप करना पड़ा। ये जो पाइपलाइन है कीस्टोन एक्सेल पाइपलाइन, ये ट्रांसपोर्ट करती है फॉसिल फ्यूल, टार सैंड ऑयल्स। ठीक है, तो कहाँ से? कैनेडियन प्रोविंस से यूनाइटेड स्टेट्स तक। तो अब प्रॉब्लम सारी यही है कि जो तार सैंड ऑयल है, एक तो प्रॉब्लम यही होगी कि इसमें जो विटामिन है वो आ, जब उसको आप फ्यूल में कन्वर्ट करते हो तो एनवायरमेंटल कंसर्न्स बहुत ज़्यादा हैं, और साथ ही साथ जो मैं हम इसकी बात कर रहे हैं ये मिलते कहाँ हैं, ये तार सैंड कहाँ है? It is found beneath the northern northern Alberta's boreal forest. तो यहाँ पर ये वर्ल्ड का लार्जेस्ट इंटैक्ट फॉरेस्ट इकोसिस्टम में से एक है। तो ऑब्वियसली आप एनवायरमेंटल और इकोनॉमिक कंसर्न्स भी देखोगे तो उसी के चलते यहाँ पर प्रोटेस्ट भी हुए थे, तो तभी it was terminated in 2021। तो मैं अगर आपको ये पाइपलाइन दिखाऊं तो ये रहा एल्बर्टा और ये सस्कैचुअन, ये देख रहे हो इधर यूएस, तो ये है पाइपलाइन। ठीक है, okay, interconnector Greece Bulgaria pipeline transport gas from which Greek city?
इसके बारे में भी बताऊंगी। ये वही सदर्न कॉरिडोर जो हमने बात करी ना अभी, यूरोप रशिया और यूरोप और वो कैस्पियन सी से जो आती है नेचुरल गैस, उसी का ये एक उसमें एक पार्ट है ये। कि अभी क्या है अभी बताती हूँ, लेकिन पहले आप ये देख लो इसका आंसर क्या है। आंसर है ऑप्शन बी कोमोटनी जो है इसका सही आंसर है। मैं अगर आपको इसके बारे में बताऊं, यही पाइपलाइन आप देख रहे थे ना जो पाइपलाइन आ रही है, बस वहाँ से आप क्या कर रहे हो, ये कनेक्ट कर रहे हो और बल्गेरिया को भी प्रोवाइड कर रहे हो, ऐसे समझ लो। तो एक न्यूली इनॉग्रेटेड पाइपलाइन है ट्रांसपोर्टिंग दी अजरी गैस, वही है पर्पस, वही है। मैंने शुरू में इसीलिए वो डिस्क्लेमर दिया था, मैंने कहा था कि उसको अच्छे से सुन लो, सारा का सारा वही कनेक्टेड है, क्योंकि ये pipelines काफ़ी news में रही हैं, russia-ukraine war भी हुआ चल रहा, तो उसी चक्कर में। तो it aims to diversify Europe's energy needs and reduce the dependence on the Russian fuels. ये पाइपलाइन जो है ये 182 किलोमीटर लॉन्ग पाइपलाइन है, the interconnector Greece Bulgaria pipeline, जिस कैपेबल है कैरी करने के लिए 3 billion cubic metre per annum. Capacity बाद में इसको आप एक्सपैंड भी कर सकते हो, और ये ऑपरेशनलाइज हुई है फ्रॉम टेंथ ऑफ अक्टूबर 2022। तो आप तो बहुत लकी हो, अभी पढ़ रहे हो आप, इसको रिवाइज कर लिया साथ साथ, साल के Current Affairs में एक इंपॉर्टेंट है ये। तापी पाइपलाइन का एम है to transport natural gas to India from which country. पहला क्वेश्चन जब मैंने इस लेक्चर की शुरुआत करी थी तो कहाँ से करी थी? प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से, जो कि तापी से एसोसिएटेड था। एंड भी हम यहीं पे करेंगे क्योंकि ये क्वेश्चन, ये टॉपिक news में है। तो तापी पाइपलाइन का एम है कि वो नेचुरल गैस ट्रांसपोर्ट होती है इस पाइपलाइन से to India from Turkmenistan. Option A इस क्वेश्चन का सही आंसर है। ठीक है, तो ये जो तापी का फुल फॉर्म क्या है? तुर्कमेनिस्तान, अफगानिस्तान, पाकिस्तान, इंडिया। तो यहाँ से ये पाइपलाइन आती है इंडिया में। इसका एम है to deliver 33 billion cubic metre of natural gas per annum Turkmenistan से इंडिया के अंदर। तो तुर्कमेनिस्तान बेसिकली होल्ड करता है sixth largest gas reserves in the world, और उसका इंपोर्टर बेसिकली चाइना को बताया ना कि चाइना को बहुत ज़रूरत होती है, तो रशिया से लेता है चाइना, ऑस्ट्रेलिया से, यूएस से, तो तुर्कमेनिस्तान भी है उसमें एक इम्पोर्टर। अब तुर्कमेनिस्तान ऑब्वियसली चाहता है कि दूसरे देशों को भी पहुंचाई जाए, और ऑब्वियसली आप अपने उस एक्सपैंड करना चाहोगे तो पॉलिटिकल हर्डल्स भी रही कुछ, जिसकी वजह से चीज़ें कुछ रुकी। और साथ ही साथ ये जो पाइपलाइन है कहाँ से आ रही है? अफगानिस्तान से। तो अफगानिस्तान पाकिस्तान से आ रही है, तो जो अफगानिस्तान में अभी आपको पता है तालिबान का जो इशू चला, राज हुआ, तो उसके चलते चीज़ें फिर रुक गई। ठीक है, तो ये एक 1800 kilometre partially constructed pipeline, it will connect Turkmenistan Galkynysh Kainish with Fazilka in Punjab. तो ये दो जगहें हैं, एक हमारे पंजाब में और एक तुर्कमेनिस्तान की, जो कि कनेक्ट करेंगे। एंड, uh, वही मैंने बताया कि रिसेंटली क्यूबी news में तालिबान रिजाइम के अंदर, uh, चीज़ें जो है थोड़ी रुक गई, अब वापस से स्टार्ट होंगी, फंडिंग में प्रॉब्लम हुई थोड़ी सी। ठीक है, तो ये है गालकिनिश गैस फील्ड तुर्कमेनिस्तान के अंदर, और ये अफगानिस्तान से आता हुआ पाकिस्तान एंटर करते हुए और फिर ये पंजाब तक। तो ये है गैस पाइपलाइन। ठीक है, आ गया समझ में? आज तो अच्छे से समझ में आना चाहिए, और अच्छे से समझ में आया है तो ज़रूर मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। इसी के साथ ये वीडियो को यही एंड करते हैं, फिर मिलूंगी एक और इंपॉर्टेंट कैटेगरी के साथ। Till then I Arzoo Kakkar wish everybody a very best of luck. Happy learning everyone. Thank, thank you, take care.